हेलो एवरीवन, मैं Archana, मेरे चैनल पे आपका एक बार फिर से स्वागत करती हूँ। सामने आपको बहुत बड़े-बड़े planter दिख रहे होंगे। आप सोच रहे होंगे कि इसमें कितनी सारी सॉइल मुझे लगी होगी, बट आपको बता दूँ कि मैंने इसमें बहुत ही कम सॉइल में इस प्लांट को इन planter में लगा दिया है। तो चलिए देखते हैं कि हम कम सॉइल में भी बहुत अच्छे तरीके से प्लांट को इतने बड़े-बड़े जो planter है उसमें आसानी से लगा सकते हैं और बहुत ही ईजिली ये ग्रो हो जाते हैं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि सबसे पहले आपको मेरा नोटिफिकेशन मिल जाए जब भी मैं वीडियो डालूँ। तो वीडियो अच्छा लगे तो शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि हम इतने बड़े planter को कितनी कम मिट्टी में किस तरीके से लगा सकते हैं। ये देखिए, मेरे पास एक ऑयल का जो डीजल का जो कंटेनर होते हैं, एक ड्रम था, उसको मैंने हाफ कट कर लिया है। एक नीचे का पोर्शन है और एक ऊपर साइड का पोर्शन है। नीचे के पोर्शन में देखिए मैंने छोटे-छोटे होल्स कर लिए हैं क्योंकि इनके नीचे के साइड में इसमें होल नहीं थे। और ये जो ऊपर का जो पोर्शन है देखिए उसमें एक होल बना हुआ है ऑलरेडी, तो हम इसमें ज़्यादा होल नहीं करेंगे, एक दो ही होल करेंगे। तो बस ये मैंने दो एक मतलब जो कंटेनर है उसको कट करके दो planter बना के रेडी कर लिए हैं। इसमें हम बहुत अच्छे तरीके से हमारे प्लांट जो है ना, मेरे बहुत से planter लगे हुए हैं और मैं इसमें ही आपको ये प्लांट लगा के बताऊंगी बहुत ही कम मिट्टी या सॉइल में हम किस तरीके से प्लांट लगा सकते हैं। तो ये देखिए जो बड़ा होल है उसमें मैंने एक जो नेट है, ग्रीन नेट जो होती है, या आप कुछ भी लगा सकते हैं या कपड़ा लगा सकते हैं जिससे पानी रिलीज़ हो जाए। और इस planter में देखिए मैंने जो होल किए हैं उसके ऊपर मैं जो टाइल्स के टुकड़े डाल दो या आप किसी भी तरीके से जो ईंट के टुकड़े हैं या पत्थर है, आप कुछ भी रख सकते हैं ताकि वो छेद जो है बाद में बंद ना हो सके। अब इस तरीके से इसको कवर करने के बाद में हम इसमें थोड़ी सी जो मैं जो मोटी वाली जो रेत होती है वो उस तरीके से फैला दूंगी, क्योंकि इससे क्या होता है, नीचे ये करने से क्या होता है कि पानी जो सॉइल है हमारी उन छेद में नहीं भरती है और पानी बहुत अच्छे तरीके से रिलीज़ हो जाता है। तो मैं इसी तरीके से दोनों planter में मैं जो ये जो मोटी जो रेत है उसे डाल दूंगी। तो आप भी इस तरीके से प्लांट में जो भी प्लांट लगा रहे हैं आप इस तरीके से ड्रेनेज होल बंद ना हो करके आप इस तरीके से थोड़ा सा सैंड डाल सकते हैं। और इसके बाद में अब हम इसमें प्लांट को lightweight बनाने के लिए देखिए मैंने कुछ जो फली के छिलके होते हैं मूंगफली के, उनको स्टोर करके रख लिए थे। आप जब भी अपने घर में फली या छिलके इसका यूज़ करते हैं तो उनके छिलकों को स्टोर करके रख लीजिए, क्योंकि ये भी एक बहुत lightweight होता है और ये हमारे प्लांट के लिए बहुत ही ज़रूरी होता है। इसके, इससे मिल्चिंग भी करी जाती है और बहुत अच्छे तरीके से हम इसको अपने प्लांट में यूज़ कर सकते हैं। अब देखिए मैंने फल्ली के छिलके के बाद में देखिए इस तरीके से जो किचन वेस्ट है हमारा पूरा, जो भी हमारे घर का किचन वेस्ट है, आप इसको दो चार दिन का स्टोर करके रख लीजिए और इस तरीके से ये आप मैंने पूरा इस तरीके से पूरा फैला दिया है। ये नीचे डालने से इसका ये मीनिंग होता है कि ये थोड़े थोड़ा धीरे धीरे होके ये कंपोस्ट बन जाता है और हमें इसमें अलग से खाद डालने की जल्दी ज़रूरत नहीं पड़ती है बड़े planter में। और ये देखिए जो हमारे जो garden में जो वेस्ट निकलता है, लकड़ी रहती है, घास रहता है, जब हम उसकी सफाई करते हैं तो ये जो किचन garden का जो वेस्ट होता है ना, हम उसको सब स्टोर करके हम रख सकते हैं और इसको इस तरीके से इसमें हम डाल सकते हैं। इसमें ड्राई लीव्स होती है, ये जो हमारे प्लांट के लिए बहुत ही ज़रूरी होती है। इसके नीचे सॉइल के नीचे इनको सबको डालने से क्या होता है कि ये बहुत अच्छे तरीके से डिकम्पोस्ट होती है और ये धीरे धीरे कंपोस्ट बन जाता है। धीरे हम जितना उसको में जा डालेंगे उतने अच्छे तरीके से ये कंपोस्ट बन के रेडी हो जाता है। अब ये देखिए जो मैंने एक रोज़ का प्लांट है, इस प्लांट को इसमें planter में हम लगा देंगे। अब ये देखिए इसको एक साइड कर दीजिए। अब हम इसको इस तरीके से धीरे से हमें इस प्लांट को निकालना है ताकि इसकी जड़ को कोई डैमेज ना हो और बहुत ही आसानी से धीरे धीरे करके हमें इस प्लांट प्लास्टिक में से इस planter को निकाल, प्लांट को जो है निकालना है और बहुत ही आराम से इसको निकाल के जैसे बिल्कुल हमको बहुत अच्छे तरीके से सेट कर देना है। और जो गिरी हुई जो सॉइल है हमारी, हम उसके आजू बाजू इस तरीके से डाल देंगे। अब ये हमने देखिए इस planter में सिर्फ इतनी ही अभी सॉइल डाली है जितनी उस प्लास्टिक में थी, planter में लगी हुई थी। अब ये देखिए अब मैंने जो अपने घर में जो सॉइल बनाई है ये बहुत ही आसानी से और बहुत ही अच्छे तरीके से देखिए सॉइल्ड है और राइस हक है और कंपोस्ट मिला के ये मैंने सॉइल रेडी करी है। अब ये देखिए कितने अच्छे तरीके से भुरभुरी जो मेरी सॉइल है वो बन के रेडी हुई है। बस इसमें हल्का सा हमको ऊपर फैला लेना है और बहुत अच्छे तरीके से ये फैला के इसको बस थोड़ा थोड़ा हल्का सा ऊपर से फैला लेना है ताकि वो सॉइल से दब जाए, पूरा प्लांट की जो रूट्स है हमारी ओपन नहीं रहनी चाहिए। बस इतना सा ही हमने इसमें सॉइल ऐड करी है। बाकी सारा हमने इसमें जो किचन वेस्ट होता है, garden वेस्ट होता है, हमने इसका यूज़ किया है। अब पूरा प्लांट लगने के बाद देखिए हमें अच्छे तरीके से इसमें वाटरिंग करना है। वाटरिंग इतनी करना है कि जो प्लांट से जो planter है उसमें से पूरा पानी रिलीज़ हो जाए। तो देखिए मेरे planter में से पूरा पानी जो है साइड में रिलीज़ हो चुका है, बहुत अच्छे तरीके से ड्रेनेज हो रहा है। बस ये हमारा planter जो है बहुत अच्छे तरीके से बन के रेडी हो गया है। देखिए मैंने दोनों प्लांट इसी तरीके से लगा दिए हैं और बहुत ही कम सॉइल्ड में और इतने बड़े planter को मैंने पूरा फिल कर दिया है। और देखिए आप कितने सुंदर दिख रहे हैं ये प्लांट। और इसी तरीके से आप भी अपने जो बड़े planter है उसमें इस तरीके से प्लांट लगा सकते हैं, क्योंकि ये tarrace gardening वालों के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है, क्योंकि इसका जो पॉट होते हैं बहुत ही lightweight हो जाते हैं, हैवी नहीं होते हैं और जो हम वेस्ट डालते हैं वो हमारा कंपोस्ट भी बन जाता है। तो इसमें हमें बार बार इसमें कंपोस्ट देने की ज़रूरत नहीं होती है और बहुत ही कम सॉइल में हमारे ये planter बन के रेडी हो जाते हैं। हमें इसमें मिट्टी की भी बहुत कम ज़रूरत पड़ती है और हमारे पॉट भी भर के रेडी हो जाते हैं। तो आप अपने garden में किस तरीके से प्लांट को लगाते हैं, प्लीज़ कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ शेयर भी कर दीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई इन्फॉर्मेशन के साथ। वीडियो को पूरा देखने के लिए थैंक यू वेरी मच.